जोहार झारखंड, नमस्कार साथियों, आपका अपना YouTube channel Rama math masti में स्वागत है। चलिए दोस्तों, आपको डेली की तरह आज भी Jharkhand Excise Constable में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के देखते हुए प्रैक्टिस सेट बनाया जा रहा है और इस प्रैक्टिस सेट में आपको इंपॉर्टेंट से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया जा रहा है। आप जरूर डेली पाँच क्वेश्चन देखें, आप दस में दस क्वेश्चन बना करके आ जाएंगे। ठीक है, तो चलिए ले चलते हैं आपको क्वेश्चन की ओर। अभी फिलहाल बता दें दोस्तों कि ये झारखंड पुलिस का तेरह हजार प्लस वैकेंसी क्या है आने वाला है। ठीक है, इसका भी आपको जानकारी देंगे जब आएगा इसका वैकेंसी। तो अभी नोटिफिकेशन नहीं जारी हुआ है, अभी मतलब न्यूज़ में बताया गया है कि इतना पे आना है। ठीक है, चलिए हम लोग अभी इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ठीक है, आपको जरूर वैकेंसी आएगा तो बता दिया जाएगा। हो रहा है कि दो वस्तु खरीदने पर एक वस्तु मुफ्त मिलता है। ठीक है, दो वस्तु को हम लोग खरीदते हैं तो एक वस्तु मुफ्त मिलता है, यानी कि दुकानदार के पास कितना वस्तु है, तीन वस्तु है। ठीक है, दो वस्तु हम लोग खरीदते हैं, ठीक है, तीन वस्तु मतलब मार्क प्राइस कितना है, मार्क प्राइस है तीन वस्तु का। ठीक है, और खरीदते हैं कितना, दो वस्तु को खरीदते हैं। ठीक है, मार्क प्राइस मतलब तीन वस्तु है उसके पास और दो वस्तु हम लोग खरीदते हैं तो एक वस्तु क्या देता है हम लोग के, छूट देता है ना, एक वस्तु देता है, मतलब कितना में एक वस्तु देता है, तीन वस्तु में एक वस्तु देता है। ठीक है, दो वस्तु लेने पर एक वस्तु फ्री देता है। ठीक है, तो इसका प्रतिशत निकालना है तो हम लोग क्या करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, छूट प्रतिशत यहाँ पे हम लोग के निकल जाएगा। कितना आ गया, सौ में एक से गुना करो, सौ बटा तीन, तीन तिहाई नौ, फिर तीन तिहाई नौ, पॉइंट देंगे अब नहीं जाएगा, फिर तीन तिहाई नौ, ऐसे कर करके ऐसे जाते रहेगा तो हम लोग क्या लिखेंगे, तैंतीस पॉइंट थ्री प्रतिशत, जो कि आपका राइट आंसर डी है। ठीक है, चलिए ले चलते हैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाते हैं। चलिए दोस्तों, ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर वन। चलिए इसको बनाने से पहले आपको कुछ बता देते हैं कि यहाँ झारखंड एक साइड में Excise Constable में दस की। ये दोस्तों ये रहा आपका question number two. Question number two आपका सिंपल क्वेश्चन है, इसी तरह के क्वेश्चन Jharkhand Excise Constable में पूछे जाते हैं। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। बोल रहा है कि यदि A ratio B equal to one ratio three और B ratio C equal to two ratio three हो तो A ratio B ratio C ज्ञात कीजिए। हम क्वेश्चन ऐसे इसको सॉल्व करते हैं, एकदम आसान ट्रिक। क्या है, ए अल्फाबेट क्या है, ए बी और सी यहाँ पे दिख रहा है। ठीक है, तो A ratio B ratio C लिख लेंगे। ठीक है, उसके बाद क्या करेंगे, ए रेशियो बी का वैल्यू लिखा उसको लिख देंगे ए वन रेशियो थ्री। उसके बाद बी रेशियो सी का वैल्यू यहाँ लिखा हुआ है टू रेशियो थ्री, यहाँ नहीं लिखेंगे नीचे लिखेंगे। ठीक है, उसके बाद ऐसे कर लेंगे, यहाँ पे रेशियो देंगे और यहाँ यहाँ आपका बच गया खाली स्थान। खाली स्थान में क्या करते हैं कि पड़ोसन को उठा कर रख देते हैं, जैसे ये आपका पड़ोसन है यहाँ रख, इसका पड़ोसन ये है यहाँ रख दो, हो गया। उसके बाद मल्टीप्लाई करते हैं, टू वन ज़ा टू, थ्री टू जा सिक्स और थ्री थ्री जा नाइन। ये आपका आ गया A ratio B ratio C, A two ratio B six ratio C nine. ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन आपको अब हम बता देते हैं कि इस तरह के क्वेश्चन आप कभी नहीं भूलेंगे। इस तरह के क्वेश्चन अगर आएगा तो आप ज़रूर सॉल्व कर दीजिएगा। और इस तरह के और क्वेश्चन हम बताएंगे अगले प्रैक्टिस सेट में। चलिए, ये रहा आपका क्वेश्चन का ऑप्शन सही, सी ऑप्शन सही है। ठीक है, चलिए ले चलते हैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए दोस्तों, ये रहा आपका question number three. Question number three देखिए आप, बोला है एक व्यक्ति अपने वेतन का चालीस प्रतिशत, सौ प्रतिशत मान लीजिए कि वेतन उठाता होगा, उसमें से चालीस प्रतिशत का पे भोजन पे खर्च करता है, बीस प्रतिशत घर के किराए पर, उसके बाद दस प्रतिशत मनोरंजन पर, उसके बाद दस प्रतिशत क्या यातायात पर खर्च करता है। ठीक है, तो उसको कितना बच गया, कितना प्रतिशत बच गया, चालीस, अभी साठ, सत्तर, अस्सी, यानी बीस प्रतिशत उसका ये बच गया। ठीक है, बच गया। यदि महीने के अंत में उसकी बचत सोलह सौ रुपया है तो उसका वेतन प्रति माह कितना है। फिर से क्वेश्चन पढ़ते हैं, एक व्यक्ति अपने वेतन का चालीस प्रतिशत भोजन पर, बीस प्रतिशत घर के किराए पर, दस प्रतिशत मनोरंजन पर और दस प्रतिशत यातायात के खर्च पर, यातायात में खर्च करता है। यदि महीने के अंत में उसकी बचत सोलह सौ रुपया हो तो उसका प्रति माह वेतन क्या होगा। यानी कि उसका बीस प्रतिशत बच रहा है, कितना, बीस प्रतिशत बच रहा है, वो कितने के बराबर है, सोलह सौ के बराबर है। यानी एक प्रतिशत अगर हम निकालें तो क्या होगा, सोलह सौ बटा बीस, ये से ये काट देंगे दो अट्ठे सोलह यानी अस्सी, एक प्रतिशत बराबर कितना हो गया, अस्सी। ठीक है, तो सौ प्रतिशत की बात हो रहा है तो सौ प्रतिशत बराबर कितना होगा, सौ प्रतिशत बराबर अस्सी गुना सौ यानी कि आठ हजार रुपया वो महीने का कमाता होगा। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। इस तरह के क्वेश्चन अगर आपको मिले तो इस तरह से बनाएंगे, आपको सबसे सिंपल ट्रिक है, इससे जल्दी सॉल्व होगा। ठीक है, thank you. ले चलते हैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए दोस्तों देखिए, ये है आपका क्वेश्चन नंबर फोर। ध्यान से आप पढ़िए और इसको सॉल्व कीजिए, उसके बाद हम सॉल्व करते हैं। ठीक है, आप चाहे तो आंसर बता सकते हैं। ठीक है, किसी कस्बे की जनसंख्या प्रति वर्ष पच्चीस प्रतिशत बढ़ रही है। ठीक है, पच्चीस प्रतिशत क्या हो रही है, बढ़ रही है, यानी कि पच्चीस प्रतिशत का मतलब कितना हो गया, एक बटा चार, ठीक है, यानी कि पच्चीस प्रतिशत चार से बढ़ के क्या हो रही है, पाँच हो रही है, ठीक है, चार से बढ़ कर के चार से एक बढ़ रहा है मतलब पाँच हो रही है प्रति वर्ष, पच्चीस प्रतिशत बढ़ रही है, यानी कि चार था, चार से एक बढ़ के पाँच हो रही है, ठीक। यदि इसकी वर्तमान जनसंख्या इतनी हो तो दो वर्ष बाद कितनी होगी। अगर दो वर्ष बाद बोलता है तो इसको हम लोग दो बार लिख लेते हैं, ठीक है। तीन वर्ष बाद बोलेगा तो तीन बार लिख लेंगे, यहाँ दो वर्ष बाद बोला है दो बार लिख लेंगे। चार चौका कितना हो गया सोलह, इधर पचास, हाँ पच्चीस, ठीक है। बोल रहा है कि वर्तमान जनसंख्या कितना है, अड़तालीस सौ है, ठीक है, कितना है अड़तालीस सौ। अब इसको देखेंगे कितना से, सोलह तिया अड़तालीस, तीन पे दो जीरो, यानी कि तीन सौ बढ़ रहा है, ठीक है। तो हम लोग इधर भी तीन सौ से गुना कर देंगे, तीन सौ से पच्चीस तिया पचहत्तर में दो जीरो, यानी कि पचहत्तर सौ। दो वर्ष बाद कितनी होगी, तो यहाँ पे पचहत्तर सौ हो गई। यहाँ ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर होगा। चलिए ले चलते हैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए दोस्तों ये रहा आपका question number five. Question number five देखने में लग रहा होगा कि टफ क्वेश्चन है, नहीं बन पाएगा, बट बहुत आसान क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए तो ए प्लस बी के whole square minus A minus B के होल स्क्वायर दिया हुआ है, तोड़ देते हैं। ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर, और नीचे क्या दे दिया, ए बी दे दिया हुआ है, ठीक है। इसको ए मान लो, इसको बी मान लो, ये बी और ए बी सेम है, हो गया। अब ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B minus इसका होल स्क्वायर करेंगे तो A square plus B square minus two A B, ठीक है, बाई ए बी हो गया। A square plus B square plus two A B minus से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus A square minus B square minus minus plus two A B by A B, ये से ये कटेगा, ये से ये कटेगा, टू ए बी और टू ए बी कितना हो जाएगा, फोर ए बी बाई नीचे कितना है ए और बी, ए और बी का वैल्यू बचबे नहीं किया, केवल फोर बच गया, यानी फोर इसका राइट आंसर होगा। उम्मीद करते हैं कि दोस्तों समझ में आपको Math आ रहा होगा। आप डेली के डेली Math देखिए, पाँच दिन तक देखिए, आपको ज़रूर समझ में आएगा। और मेरा video लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। Thank you.